हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका flying abroad में।
तो आज की वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को एड्रेस करने वाले हैं। इन दिनों में आपने न्यूज़ में भी काफ़ी देखा होगा और जैसे फेसबुक ग्रुप्स वगैरह पे भी आप पढ़ोगे पोस्ट वगैरह, तो काफ़ी एक नेगेटिव पिक्चर बनी हुई है germany की कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ले ऑफ्स हो रहे हैं, रिसेशन का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है, इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो चुका है और लोगों में ना एक डर सा बैठ गया कि अभी germany जाएँ कि नहीं जाएँ।
हाँ।
हमें भी पर्सनली इतने कमेंट्स और मैसेजेस आते हैं कि क्या एग्जैक्ट सिनेरियो है germany में। सो, आज के वीडियो में उसी की बात करेंगे कि एग्जैक्टली क्या रियलिटी है और जैसे आप अगर इंडिया में हो और सोच रहे हो germany आने का जॉब के लिए या फिर पढ़ाई करने के लिए भी, तो क्या-क्या सिनेरियोज में आपको आना चाहिए या फिर किन को नहीं आना चाहिए, और पूरा जो भी कंप्लीट पिक्चर है उसकी बात करते हैं आज के वीडियो में।
तो शिल्पा, सबसे पहले बात करते हैं कि जो germany में अनएम्प्लॉयमेंट की है वो कैसी सिचुएशन है।
हम्म।
तो अगर अपन स्टैटिस्टिकली देखें 2005 से लेके 2019 तक जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट थी वो डिक्लाइन करी थी, मीनिंग जॉब्स बढ़ रहे थे, यहाँ की इकोनॉमी बूम कर रही थी, इंडस्ट्रीज़ ने अपने you know expand किया था, अपने जो बिजनेस वेंचर्स थे उनको, नई नई कंपनीज भी आ रही थी उस वजह से।
हम्म। हम्म।
बट 2020 से ऑफकोर्स कोविड का इम्पैक्ट आ गया, उसके बाद में अपन ने रिसेशन भी देखा है, उसका भी इम्पैक्ट आ गया, तो उसकी वजह से ऑफकोर्स थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है अनएम्प्लॉयमेंट रेट में।
हम्म।
तो 2023 की अगर हम अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें तो that was around 5.7%।
ठीक है।
और यहीं पे ही अपन बात करते हैं कि 2023 में जॉब पोजीशन कितनी ओपन थी, तो those were around 7.7 lakh job position थी ओपन।
हम्म। ओके।
और अगर अपन देखते हैं रिसेशन का इम्पैक्ट, तो वो ऑफकोर्स germany भी अनटच नहीं रहा है, उसकी वजह से डिक्लाइन आया है, बट ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही एकदम मार्केट पूरा फ्रीज हो चुका है।
हम्म। हम्म।
उसके बारे में और अपन जो रिसेशन का इम्पैक्ट है उसके बारे में आगे भी बात करेंगे।
हाँ, और अगर जैसे जो आपने ओपन पोजीशंस की बात करी है उसमें भी अगेन जैसे अगर लास्ट टेन इयर्स का देखो तो 2011 में जो जितनी ओपन पोजीशंस थी germany में उसके कंपैरिजन में 22 में डबल हो गए हैं वो ओपनिंग्स।
हम्म, that's very good.
हाँ, तो मतलब इंक्रीज हुए हैं जॉब यहाँ पे। वेरेज अगर हम कंपेयर करें मान लो इंडिया से, तो इंडिया में अभी करंटली जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो है अराउंड 7.33%, जो कि germany के कंपैरिजन में ऑफ कोर्स थोड़ी ज़्यादा है।
हम्म,
और अगर बात करें कि अगेन कोविड के time पे,
but whereas I थिंक germany भी, अ, मतलब germany कंपैरिजन में इंडिया बड़ा भी तो बहुत है, तो थोड़ा बहुत तो ऊपर नीचे वेरिएशन आएगा, बट काफ़ी क्लोज लगती है मेरे अकॉर्डिंग।
हाँ हाँ, I agree. और जैसे कोविड के टाइम पे भी अगेन इंडिया में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट चला गया था वो था 10.2%, which was very high.
Okay,
So again we need to see कि मतलब कौन सी कंट्री में क्या सिचुएशन है ओपन पोजीशंस की। और ये एक फैक्टर नहीं है, ऑफ कोर्स और भी वेरियस फैक्टर्स होंगे जिनकी हम आगे वीडियो में बात करेंगे, but this was one point.
हाँ,
और जैसे अगर मैं बात करूँ सैलरीज वगैरह की भी, तो जो परचेजिंग पावर पैरिटी होती है उसके अकॉर्डिंग एवरेज हाईएस्ट सैलरीज की अगर हम बात करें तो वो हाईएस्ट है लग्जमबर्ग में, पूरे वर्ल्ड में।
पूरे यूरोप में या पूरे वर्ल्ड में? वाह, ओके।
और uh, मैं ग्राफ लगा दूंगी उसमें आप देख सकते हो। एंड उसके बाद में जैसे सेकंड और थर्ड पे आता है बेल्जियम एंड नेदरलैंड, और germany आता है फोर्थ पे।
हम्म, तो सैलरी से ही जुड़ा हुआ एक टॉपिक है कि इंडिया वर्सेस germany में एवरेज पैकेजेस क्या चल रहे हैं।
हम्म।
तो अगर इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया में आज भी जो नॉर्मल पैकेज है, जो एवरेज रेंज है, वो 5 टू 7 लाख रुपीज़ ही, अ, वेरी, मतलब रेंज करती है over the you know whole country.
हम्म। हम्म।
और मैक्स टू मैक्स जाती है टेन लाख। मैं ये एवरेज नंबर की बात कर रहा हूँ।
हम्म।
और आज भी इंडिया में बहुत सारे शिल्पा ऐसे जॉब्स हैं जिसमें गवर्नमेंट आ गया, आपका स्टार्टिंग सैलरी आ गया, नॉर्मल जो बैचलर्स डिग्री के ग्रेजुएट हैं, इवन इंजीनियरिंग के, जिनका पैकेज टू से लेके फाइव लाख तक रेंज करता है स्टार्टिंग में।
हम्म। हम्म हम्म।
और अगर आप थोड़ा you know niche skills में जाते हो, आईटी के अंदर में बात करते हो, क्योंकि आजकल यही बूम है कि आईटी में इंडिया में बहुत ज़्यादा सैलरीज इंक्रीज़ कर गई है, या फिर आपके पास कोई कोर नीश स्किल है इंजीनियरिंग सेक्टर की, उसमें बढ़ गए, तो उसमें आप एज ए फ्रेशर दस से लेके you know बीस पच्चीस तीस लाख तक भी रेंज करता है, इवन फोर्टी लाख तक भी जाता है कुछ कुछ कंपनीज में।
सैलरी हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
डिपेंड कहाँ से आपने ग्रेजुएट किया है, डिपेंड्स आप बेसिकली you know कहाँ जॉब कर रहे हैं, कौन सी कंपनी में कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
और एवरेज नंबर की बात करें तो जो मैनेजमेंट है उसमें ऑफकोर्स आपको ज़्यादा पैसा मिल सकता है, बट वो बहुत एक्सपीरियंस के बाद आता है।
हम्म।
तो सेम वही है कि niche skills, higher management, higher experience का नंबर की अभी इस वीडियो में अपन ज़्यादा बात नहीं करेंगे।
हम्म।
Will take कि जो एवरेज नंबर है या जो एवरेज स्टार्टिंग सैलरी है वो दोनों कंट्री में कैसी है, India versus Germany. So now over to you Shilpa, Germany के बारे में बताने के लिए।
hmm. हाँ, सो अगेन जैसे आपने बोला कि germany में अगर बात करें तो एक तो जैसे इंडिया में पहले मैं एक और पॉइंट ऐड करना चाहूँगी कि ये बहुत मैटर करता है कि आपने कौन सी कॉलेज से पढ़ाई करी है, और सेकेंडली जैसे सिटी वाइज भी काफ़ी वेरी करती है इंडिया में सैलरीज, स्मॉल सिटीज़ और बड़े सिटीज़ में बहुत मेजर डिफरेंस होता है सैलरीज में।
हाँ,
तो लेकिन germany में अगर overall nation wide average salary की बात करें तो 45 से लेके 50,000 यूरोज पर ईयर, जो कि इंडिया का हो गया 40-45 लाख रुपए, वो तो है।
या हम्म। हम्म।
और उसके अलावा जैसे जो आप बता रहे हो ना कि बहुत सारी जॉब्स इंडिया में ऐसी हैं जिनमें 2-4 लाख रुपए की सैलरी होती है, वो भी अगर germany की बात करें तो germany में मतलब bare minimum salary at least यहाँ पे लोगों को 30 से 35,000 यूरोज पर ईयर तो मिलती ही है, which is हाँ 30 लैक्स के आसपास हो गया।
बिल्कुल, हम्म। that's that's big number. तो अराउंड indian करेंसी में कितना हो गया? आराम से, हाँ।
और अगेन germany में एक तो इतना ये मैटर नहीं करता कि आप कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़े हो, क्या कहाँ से कौन सी कॉलेज से पढ़े हो, बस आपका मतलब स्किल्स आपके पास में अगर राइट है तो आप ये नंबर्स ले सकते हो सैलरी में।
हाँ।
एंड सेकेंडली सिटी वाइज भी इतना ज़्यादा वेरी नहीं करता। Of course Munich is extremely expensive, तो वहाँ थोड़ी ज़्यादा होती है सैलरी।
हाँ, बट वहाँ पे भी मुझे लगता है ये जो सॉर्ट ऑफ इंजीनियरिंग सेक्टर है इनके लिए ऐसा हाई होगा। नॉर्मल जो एडमिन जॉब है उनमें ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे मान लो for example tier two city में या टीयर थ्री सिटी में आपको यहाँ पे मान लो पैंतीस दे रहे हैं तो वहाँ पे आपको पचास दे देंगे, इतना वो डिफरेंस नहीं आएगा, पाँच चार परसेंट दस परसेंट का आ सकता है।
हाँ। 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 हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। तो ये बहुत अच्छी बात है कि चाहे आप छोटे शहर में जॉब करो या बड़े शहर में करो, आपकी सैलरी लेते के यही रहेगी।
तो सैलरी कंपैरिजन से ही जुड़ा हुआ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है परचेजिंग पावर पैरिटी।
हम्म।
इंडिया में जो आप एक लाख रुपए में चीज़ें खरीदते हो या जो लाइफस्टाइल जीते हो वो सेम जीने के लिए आपको germany में कितनी चाहिए।
हम्म।
तो फॉर एग्जांपल अगर आप इंडिया में पाँच लाख रुपए you know earn करते हो, पाँच लाख रुपए हैं, तो वो सेम चीज़ें या सेम लाइफस्टाइल जीने के लिए आपको यहाँ पे फिफ्टीन लाख रुपीज़ चाहिए। मीनिंग यहाँ की जो परचेजिंग पावर पैरिटी है कंपेयर टू, I mean दोनों कंट्री को आपस में कंपेयर करें तो इट्स थ्री टाइम्स।
हम्म। ओके।
तो इंडिया में एक तो यहाँ पे तीन।
हम्म।
तो अगर आपको एक you know realistic example लेना है तो अगर आपकी न्यू दिल्ली या बेंगलोर में आपकी salary ten lakh rupees a year है तो सेम जो एक्सपीरियंस है सेम जो लाइफ है वो जीने के लिए आप इंक्लूडिंग एवरीथिंग आपको जीने के लिए यहाँ पे थर्टी टू थाउज़ेंड यूरो चाहिए होंगे which is almost equal to तीस लाख रुपए thirty lakh rupees right but whereas अगर आप देखोगे कि अगर आप इंडिया में टेन लाख रुपीज़ अर्न कर सकते हो एज ए इंजीनियरिंग ग्रेजुएट या एज ए जो भी ग्रेजुएशन आपने की है उसके अकॉर्डिंग जो भी आपका एक्सपीरियंस है तो आपके पास सर्टन स्किल्स हैं सर्टन नॉलेज है सर्टन आपकी डिग्री है सर्टन आपके क्रेडेंशियल्स हैं।
हम्म। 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 hmm. तीस लाख रुपए हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो आप इजीली यहाँ पे विथ दो सेम स्किल्स forty five thousand euro से लेके सेवेंटी थाउज़ेंड एटी थाउज़ेंड तक आराम से कमा सकते हो।
हम्म। हाँ हाँ मतलब बहुत सारी जॉब्स
तो जो just just one more point तो वो इक्वल टू हो गया पचास से साठ लाख रुपए।
हाँ। हाँ।
तो you can see कि वहाँ दस कमा रहे थे, कमाने यहाँ पे तीस ही थे बट आपको मिलेंगे पचास से साठ लाख।
हम्म। हाँ एग्जैक्टली हाँ और जैसे बहुत सारी जॉब्स मुझे लगता है इंडिया में जैसे काफ़ी लोग काफ़ी अंडर पेड हैं वेर एज germany में बिकॉज़ मिनिमम वेज वगैरह पे इतने रेगुलेशंस हैं तो यहाँ पे सबकी ही मतलब एक अच्छी सैलरी तो होती ही है, इतनी लेवल की तो होती है कि आप एक गुड लाइफस्टाइल मेंटेन कर सकते हो।
तो ऑफकोर्स सेविंग बेटर हो जाएगी। Over to you Shilpa. बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बिल्कुल।
और secondly of course purchasing power parity है कि वन इंटू थ्री का रेशियो है, बट ये भी है ना पीपीपी कैलकुलेटर्स जो होते हैं वो हर एक चीज़ को अकाउंट में नहीं लेते हैं।
ये प्योर फाइनेंशियल टर्म्स ही देखते हैं।
हाँ so of course you also need to see other things कि वैसे तो देखो दोनों कंट्रीज़ का कोई एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन तो है नहीं, दोनों में काफ़ी चीज़ें मतलब बहुत अलग हैं, but you have to see this कि जैसे germany में आप जो लाइफ यहाँ पे आपको मिलती है, सबसे पहले तो रिटर्न ऑन जो टैक्सेस आप देते हो उस पर क्या आपको वैल्यू मिल रही है।
हाँ वो तो नहीं है।
और जैसे इंडिया में भी टैक्सेस काफ़ी हैं, जैसे अगर आप 20-25 लाख के ऊपर चले जाते हो तो 30% आपके डिडक्शंस हो जाते हैं, मतलब टैक्स कट जाता है।
हाँ।
वेर एज germany में मतलब ये है कि germany में टैक्सेस बहुत ज़्यादा हैं, 42% हैं, वो टैक्सेस नहीं है।
बिल्कुल।
फर्स्टली तो आपको ये समझना है वो ओवरऑल डिडक्शंस है जिसमें आप अपना सोशल कंट्रीब्यूशन, अनएम्प्लॉयमेंट कंट्रीब्यूशन, फिर आपका हेल्थ इंश्योरेंस, ये सब भी आपका जाता है।
बहुत सारे फैक्टर्स हैं उसमें हाँ।
और मतलब जो यहाँ
अगर प्योर इंटरेस्ट देखोगे, मैंने मतलब I mean pure income tax देखोगे तो वो अराउंड ट्वेंटी टू से लेके ट्वेंटी फाइव परसेंट ही है आपका ओवरऑल।
हाँ। हाँ हाँ तो वो फिर मतलब वैसे तो कम हो गया, इंडिया से कम हो गया germany में।
बहुत कम हो गया।
और सेकेंडली आपको रिटर्न कितना अच्छा मिल रहा है यहाँ पे टैक्सेस का, मतलब इसकी क्या वैल्यू है कि जो आपको क्लीन एयर मिल रही है, जो क्लीन वाटर मिल रहा है, जो आपको सेफ इन्वायरमेंट मिल रहा है, और आपकी एजुकेशन मतलब आपके बच्चों की पूरी एजुकेशन फ्री है, यूनिवर्सिटी तक पूरा सब पीएचडी कर लो सब फ्री है।
एजुकेशन फ्री है कम्प्लीटली मतलब आप बचपन से हाँ मेडिसिन फ्री है।
हाँ हाँ मेडिकल में।
कंपटीशन कम है कंपेयर टू इंडिया।
हाँ और इंडिया में मतलब लोगों को जैसे जॉब करते हो आप तो टैक्सेस दे दिए, उसके बाद में भी कितना ये स्ट्रेस रहता है कि है, मतलब हेल्थ केयर के लिए पैसे बचाने हैं, बच्चों की स्कूलिंग के लिए बचाने हैं, सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए भी अलग से पैसे आपको एक मतलब एक लेके चलना पड़ता है कि हाँ इससे मैं अपना एक गुड लाइफस्टाइल मेंटेन करूँगा।
बिल्कुल। हाँ।
बट यहाँ पे वो सारी बहुत सारी चीज़ें आपको फ्री में मिल रही हैं, हेल्थ केयर आपका पूरा कवर्ड है, तो आपको कुछ भी सोचना ही नहीं है कि मैं कौन सा प्रीमियम लूँ, मैं कौन सी कवरेज लूँ, मतलब उन सब चीज़ों में वो एक पीस ऑफ माइंड आपको पूरा मिल जाता है।
हाँ।
सो उसका कोई कंपैरिजन नहीं है। And at the same time बहुत सारे लोगों को ये सब मैटर करता है कि ये सब कंट्रीज में क्या
और हेल्थ केयर से मेरे को एक एग्जांपल भी याद आ रहा है कि मेरा मैं अभी कुछ टाइम पहले हॉस्पिटल में गया था अराउंड six to seven days में वहाँ पे रहा था।
जब मैं वॉकआउट किया वहाँ से मुझे एक भी बिल नहीं देना पड़ा, सिर्फ और सिर्फ वाईफाई का देना पड़ा।
हाँ।
वो ऑफकोर्स आपको पता होगा इंटरनेट यहाँ पे अभी भी उतना सस्ता नहीं हुआ है। तो मैंने तीन यूरो पर डे के हिसाब से बीस यूरो वाईफाई के दिए थे, बस that's all, nothing, मतलब मेडिकल से रिलेटेड कुछ भी नहीं दिया आपने।
हाँ। एग्जैक्टली। हाँ, exactly. And at the same time of course बहुत लोगों की ये सब भी प्रायोरिटी रहती है कि इन सब कंट्रीज़ में आके आप लोनली हो जाते हो, फैमिली से दूर हो जाते हो, और जैसे ना हाउस हेल्प की जो लग्जरी है, ये सब जो ईज़ ऑफ लाइफ है, ये आप मिस करते हो।
हाँ।
सो आई अग्री अगेन, वो भी मतलब परचेजिंग पावर पैरिटी तो आपको नहीं बताएगी, और वो डिपेंड करता है आपके लिए क्या मैटर कर रहा है।
बिल्कुल। वो नहीं बताएगी।
बहुत सारे लोगों के लिए मतलब यूरोप में आके ट्रैवल करना, यहाँ का कल्चरल एक्सपोजर, इंटरनेशनल एनवायरनमेंट में रहना, यहाँ का जो, यहाँ के जो मतलब बेनिफिट्स है वो लेना है, या फिर आपको इंडिया में जो बेनिफिट्स है वो लेने हैं, वो आपको फिर अपने लिए डिसाइड करना है कि क्या आपके लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है।
और वो, वो, वो मतलब हाँ, मतलब ये एक REALITY हिट हार्ड भी करती है जब आप यहाँ पे आते हो कि आपको सब कुछ मतलब ज़ीरो से लेके एंड एंड तक का काम आपको खुद ही करना है। तो ये ये आपको कंसिडर करना ही पड़ेगा when you are thinking about it.
हम्म।
But of course जैसे शिल्पा ने बताया कि ये purchasing power parity financial को ही लेती है, बाकी और सेक्टर सेक, मतलब जो फैक्टर्स हैं उनको नहीं लेती, तो वो आपको देखना पड़ेगा, राइट।
वो फिर हाँ, individual choice फैक्टर्स हैं। हाँ। हम्म। अब एड्रेस कर लेते हैं एलिफेंट in the room को, जो कि है कि ऑफ कोर्स अगर आप germany में मूव हो रहे हो, so the struggle of learning a new language all together.
या that's very important.
हाँ, तो उसके बारे में मतलब क्या रियलिटी है कि कितनी इम्पोर्टेंस है लैंग्वेज की यहाँ पे?
तो Shilpa, as you already started, it's a big elephant in the room. मतलब यहाँ के लिए एक बड़ी हर्डल तो है ही, क्योंकि आप एक नए देश जाते हो, अगर वो इंग्लिश में ही है तो of course it's very easy, it's very smooth.
हम्म।
दो आपको एक्सेंट वगैरह सीखना पड़ता है, एक थोड़ी सी फ्लुएंसी लानी पड़ती है। बट जर्मन की अगर बात करें तो इट्स बेटर कि आप इंडिया से सीख के आओ, बिकॉज यहाँ पे आप सर्वाइव कर सकते हो। अगर आपका कोर्स इंग्लिश में है तो वहाँ आपसे आपने सर्वाइव कर लिया, आपका जॉब इंग्लिश में है for you know lucky persons, उन्होंने वहाँ पे ईजिली सर्वाइव कर लिया। But in the longer term and also for your citizenship application also, एक जॉब में सर्टेन लेवल तक तो आप जा पाओगे इंग्लिश में, उसके बाद में of course it's a German speaking country, तो आपको जर्मन की ज़रूरत पड़ेगी।
hmm. हम्म।
डे टू डे लाइफ में ऐसा नहीं होगा सभी लोग बोल रहे हैं, सौ लोगों से मिलोगे तो ठीक है सत्तर पिचहत्तर लोग बात कर लेंगे इंग्लिश में, कुछ तो लोग होंगे ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
गवर्नमेंट ऑफिस में you know you will need the German, कहीं अपॉइंटमेंट लेने के लिए आपको जर्मन की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी even in the beginning months itself.
हम्म। हम्म। हम्म।
तो it's better to learn before,
हाँ, मतलब बिना जर्मन के आप सरवाइव कर सकते हो, ये हम नहीं बोलते कि सर्वाइवल, हाँ वो बस सरवाइव ही होगा, मतलब आपके लिए इजी नहीं होगा, स्मूथ नहीं होगी चीज़ें, हर चीज़ पे फिर आपको डिफिकल्टी आएगी।
but वो सर्वाइवल ही होगा। हाँ,
अगेन जैसे जॉब में आएगी, कलीग से कम्युनिकेट करने में भी आएगा ना, मतलब एक रिलेशंस बिल्ड करने में, इंटीग्रेट होने में।
जॉब में अब अब the letter में आएगी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि कलीग्स आपके germany होने तो if you know it it's very good to you know
हाँ। हाँ। supermarket में जाओगे, कोई भी एक चीज़ उठा के देखने लगोगे, ट्रांसलेट कर रहे हो, ये वो, मतलब अगर आपको एक सीमलेस लाइफ यहाँ पे जीनी है तो लैंग्वेज आपको चाहिए यहाँ पे।
तो चाहिए।
अब एड्रेस कर लेते हैं another elephant in the room, जो कि है कि आर पीपल लिविंग germany और are people living only Germany.
Hmm.
So of course जैसे मतलब हर कंट्री का ही आजकल ये हम देख रहे हैं कि germany से भी कुछ लोग हैं जो छोड़ के अनदर कंट्री जा रहे हैं वापस या इंडिया जा रहे हैं। Same for US, Canada, UK. मतलब एक तो ये हो गया कि अवेयरनेस काफ़ी बढ़ गई है ओवर द लाइक these few years, जो पिछले सालों में इंटरनेट इतना आ गया है, इतने मतलब इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है हर एक कंट्री के बारे में, सो लोगों के पास में और ऑप्शंस आ गए हैं, वो कंपेयर कर सकते हैं कि अच्छा मैं कनाडा में रहता हूँ या मैं germany में रहता हूँ, मुझे दुबई में क्या मिल रहा है, मुझे यूके में क्या मिल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
और बहुत सारे लोगों के अपने अपने पर्सनल रीजंस होते हैं, सो हर कोई हर कंट्री से इधर उधर माइग्रेट कर रहा है।
या। हम्म।
फॉर दैट मैटर अगर आप इंडिया का भी नंबर देखोगे, सो इंडिया में भी अभी लास्ट ईयर में मतलब हाईएस्ट इंडियंस ने अपना सिटीजनशिप गिव अप किया है ओवर द ग्लोब।
हम्म।
और जो हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल्स हैं इंडिया में, वो इंडिया छोड़ के भी बाहर जा रहे हैं। और उनका सबसे बड़ा रीज़न ये है इंडिया छो-, छोड़ के जाने का कि जो वो, बिकॉज वो ऑफकोर्स बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं तो वो बहुत ज़्यादा टैक्सेस भी देते हैं, तो उनको जो रिटर्न ऑन टैक्सेस पे जो वैल्यू मिलती है ना, वो उनको वर्थ इट नहीं लगती।
ओके। हम्म। ओके।
ऑफकोर्स अक्षय कुमार है, उन्होंने कनाडा की सिटीजनशिप गिव अप करके वापस indian सिटीजन बन गए हैं वो, तो उनके अपने रीज़न है, उन्होंने इतने सालों तक वो रहे थे कैनेडियन, है ना।
हम्म। हाँ।
तो वही है कि यू नीड टू सी कि वो ऐसा नहीं है कि जस्ट बिकॉज कोई कंट्री कोई छोड़ के जा रहा है तो वो पर्टिकुलर कंट्री ख़राब है, वो हाँ।
हाँ, वो पर पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है, उसके बहुत सारे स्पेसिफिक रीजंस होते हैं।
हाँ, और ये भी रीज़न हो सकता है कि मैंने इस कंट्री को एक्सप्लोर कर दिया, अब मुझे वो कंट्री एक्सप्लोर करना है।
हाँ।
इंडिया से भी germany अभी लास्ट साल में हाईएस्ट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आए।
हम्म।
क्यों? क्योंकि अवेयरनेस बहुत बढ़ गई।
हम्म।
इंडिया में जो स्टूडेंट्स थे जिनके पास में पहले ऑप्शन होते थे कि मैं कनाडा, यूएस, यूके इधर जा सकता हूँ, वही स्टूडेंट्स को अब germany दिख गया, अच्छा फ्री एजुकेशन है तो मैं यहाँ पे भी जा सकता हूँ।
हाँ। या।
फोर्टी परसेंट डिक्लाइन आ गया कनाडा में जो एप्लीकेशंस होती थी indian स्टूडेंट्स की उसमें, क्योंकि उनको यूरोप के और, और कंट्रीज़ के ऑप्शंस भी मिल गए।
हम्म।
सो सेम जो इन कंट्रीज़ में लोग रह रहे हैं उनको और कंट्रीज़ में बेटर बेनिफिट्स दिख रहे होंगे, इसलिए वो जा रहे होंगे।
बिल्कुल।
बट अभी के लिए अगर आपको मतलब germany आने का ऑप्शन ठीक लग रहा है तो आप आ जाओ, जब आपको लगे कि अच्छा अब मेरे लिए ठीक नहीं है तो आप चले जाना।
हाँ।
इट्स वेरी सब्जेक्टिव, इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ germany छोड़ के जा रहे हैं या फिर ओनली बिकॉज ऑफ नेगेटिव्स जा रहे हैं।
कहीं मतलब बहुत बहुत फ्लेक्सिबिलिटी आ गई है, बहुत फ्लेक्सिबिलिटी आ गई है आज के दिन में मूव होने की, और बहुत सारी कंट्रीज भी ना ओपन अप कर चुकी हैं, वेरियस टाइप ऑफ वीजाज इंट्रोड्यूस कर, करे जा चुके हैं over the last you know couple of the years.
हाँ। हम्म। हम्म।
तो अब बात कर लेते हैं शिल्पा रिसेशन की, कि germany में रिसेशन का इम्पैक्ट कैसा पड़ा है। तो अगर कंपैरिजन, अ, अपन करके देखें तो यूएस, यूके, कनाडा इनके कंपेयर में germany में उतना ज़्यादा रिसेशन का इम्पैक्ट नहीं आया in terms of layoffs and all.
हम्म।
Of course projects, अ, थोड़े बहुत रेस्ट्रिक्टेड हुए होंगे, जहाँ जहाँ फंडिंग नहीं मिली वो प्रोजेक्ट कट किए गए हैं, लेकिन germany में ऐसी मास ले ऑफ नहीं हुई कि एक ही कंपनी ने दस बीस तीस तीस हज़ार लोगों को निकाला हो। तो इस इन टर्म्स में germany काफ़ी ज़्यादा सेफ रहा है ये, अ, जो कुछ साल हुए, एक दो साल जो जब से रिसेशन का इम्पैक्ट आया, राइट।
हम्म।
और यहाँ पे ऑफकोर्स आपका जो जॉब भी है वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टेड रहता है due to workers council and all, and, and severance package भी आपको अच्छा सॉर्ट ऑफ देखने को मिलता है। और जो पास्ट ईयर्स है वो भी अकाउंटेड किए गए, वो खैर दूसरे कंट्री में भी किए गए, बट मेन मुद्दा ये है कि मास ले ऑफ कितनी हुई और अभी कंपनीज की क्या सिचुएशन है।
हम्म। हम्म।
तो अगर अपन देखें भी तो रिसेशन के बाद में धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा अभी रिकवर भी कर रही हैं कुछ कुछ कंपनीज, जहाँ पे वो लोग ऑफकोर्स फुल ब्लूम हायरिंग पे नहीं गई हैं बट स्लोली हायरिंग हो रही है।
हम्म।
वेरेज अगर अपन इंडिया में देखें तो रिसेशन का ऑफकोर्स, अ, जो एज पर स्टेटिस्टिक्स है, जो एज पर न्यूज़ है, उतना इम्पैक्ट नहीं है।
लेकिन क्या इंडिया में भी एक जो एवरेज कॉलेज है उसमें हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट तो नहीं होता है। तो इवन दो रिसेशन का इम्पैक्ट नहीं है बट इन जनरल वैसे ही हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट नहीं है तो ऑफकोर्स कहीं ना कहीं इम्पैक्ट तो है ही।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ डिसीजन लेना पड़ेगा जॉब लेने के लिए कि मेरे लिए बेटर प्लेस कौन सा है।
हम्म एग्जैक्टली और जैसे इसमें ना ये भी देखना पड़ेगा कि यस अग्री रिसेशन आया है और थोड़ा सा मार्केट स्लो हुआ था, मतलब फिर अगर हमेशा ऐसे ही रहेगा तो जो एक कंट्री है वो फंक्शन कैसे करेगा। और स्पेशली germany जहाँ पे इतना अभी इंडस्ट्रीज ग्रो कर रहे हैं, germany इन जनरल अपना मतलब एक्सपेंड करना चाहता है सब कुछ, तो आ, मतलब वहाँ पे फिर ऑफकोर्स इन कंपनीज को जॉब अपनी ओपन करनी ही पड़ेंगी और कर भी रही हैं।
हम्म।
सेकेंडली आप देख सकते हो कि पूरे यूरोप में ही बिकॉज एजिंग पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, सो इनके पास में खुद की तो वर्कफोर्स है ही नहीं।
हाँ।
यहाँ पे बहुत ज़्यादा germany में सिर्फ जो काम करने वाली एज है वो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है लोगों की, तो इनको बहुत ज़्यादा नीड है अपनी इकोनॉमी को फंक्शन करवाने के लिए कि बाहर से लोग आएँ।
हम्म।
इसीलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब शॉर्टेज चल रही है स्किल्ड प्रोफेशनल्स की। उसी के लिए ये लोग कहते मतलब ये जो मेथड्स हैं वो भी ईज़ कर, इमिग्रेशन लॉज अच्छे कर रहे हैं, एक्सपैट फ्रेंडली कर रहे हैं। जैसे अपॉर्चुनिटी कार्ड निकाल दिया इन्होंने कि आ जाओ और इजी हो गया आना। सिटीजनशिप इन्होंने जैसे जो सात साल का टाइम था वो पाँच से तीन साल पे ले आए।
हाँ ये बहुत बड़ा इन्होंने किया।
पीआर को और ईज कर दिया। germany जैसा देश पेरेंट्स को बुलाने के लिए अग्री कर रहा है।
हाँ।
सोचो कभी सोचा था germany अलाउ करेगा पेरेंट्स को?
मतलब हमेशा ऐसे लगता था कि अगर पेरेंट्स को किसी को बुलाना है तो उसको या तो कनाडा जाना पड़ेगा या फिर कोई और ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा।
हाँ हाँ। और जैसे यहाँ की गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है, जैसे आपने भी बोला कि इतना आसान नहीं है यहाँ पे किसी को फायर कर पाना। और जैसे इन्फ्लेशन भी हुआ था, रिसेशन के साथ में इन्फ्लेशन भी हुआ था वॉर वगैरह की वजह से, तो वहाँ पे भी जैसे थ्री थाउजेंड का वो जो इन्फ्लेशन बोनस था वो दिया गया था टैक्स फ्री, ताकि लोगों को हेल्प हो पाए कि चलो आपका महंगाई बढ़ गई है तो हमारी तरफ से सैलरीज तो पता नहीं कंपनीज कब बढ़ाएंगी, but for now take this bonus.
हम्म।
तो यही सारी चीज़ें हैं मतलब जो यू नीड टू सी कि मतलब क्या कंट्री आपके लिए बेटर रहेगा और germany का मतलब क्या सिनेरियो है।
बिल्कुल।
तो हमारे अकॉर्डिंग तो मतलब it's still good only.
It is still positive.
हाँ।
तो अपने हिसाब से आपको देखना पड़ेगा कि आपके लिए कौन से फैक्टर्स इंपॉर्टेंट है, क्या वो germany फुलफिल कर रहा है कर रहा है तो you can very well take a decision.
हम्म।
तो अब बात कर लेते हैं कि अगर आप अब्रॉड कोई कंट्री में मूव करना चाहते हैं फॉर द स्टडी पर्पजेज तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन है। तो according to us Germany is still one of the best option to choose from because of two major factors. First is कि germany बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है।
हम्म।
मोस्ट ऑफ द जो पब्लिक यूनिवर्सिटीज है यहाँ पे अराउंड 300 से प्लस पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ है, वहाँ पे कोई भी ट्यूशन फीस नहीं है। बहुत ही एक स्मॉल सेट ऑफ यूनिवर्सिटीज जिनमें लगाई है वो भी बहुत ही मिनिमल है।
हम्म।
तो यहाँ पे आप एकदम सस्ते में पढ़ सकते हो। जैसे मैंने भी यहाँ से मेरी पूरी जो मास्टर्स है वो सिर्फ और सिर्फ साठ हज़ार रुपये जो सेमेस्टर कंट्रीब्यूशन था वो दे के कर ली थी। वो भी आज का जो यूरो आई एन आर का जो कन्वर्जन है उसके अकॉर्डिंग, उस टाइम के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊं तो सिर्फ और सिर्फ मैंने सिक्स हंड्रेड यूरोज़ दिए थे, दैट्स ऑल, जो कि पचास हज़ार रुपये होते हैं।
हम्म। हम्म।
उसमें मेरी कंप्लीट मास्टर्स की स्टडी होगी, यूनिवर्सिटी को मैंने उसके अलावा एक भी रुपया नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
सेकंड बड़ा पॉइंट आता है कि यहाँ पे जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन है वो एट द सेम टाइम मतलब आपको लगेगा बहुत सस्ता है यहाँ पे पढ़ाई तो क्या अब तक क्वालिटी ऑफ एजुकेशन तो कम नहीं है, बट वो एट द सेम टाइम बहुत ही ज़्यादा अच्छी है।
हम्म। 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 हम्म।
जो आप यहाँ पे पढ़ाई करते हो उसमें रिसर्च अगर आपके में हो रहा है तो वो बहुत ही कटिंग एज टेक्नोलॉजीज़ पे होता है।
हम्म।
आपको रिसर्च फैसिलिटीज़ ऑलमोस्ट सारे यूनिवर्सिटीज़ में अच्छी मिलती हैं।
हम्म। हम्म।
वेरेज अगर कोई और कंट्रीज़ में देखोगे तो डिपेंड्स आपकी यूनिवर्सिटी कैसी है, कैसा इंफ्रास्ट्रक्चर है। यहाँ पे सब पब्लिक यूनिवर्सिटी का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा होता है, टीयर टू सिटी हो या टीयर वन हो।
हम्म। हम्म।
फिर आप एज ए जब स्टडी करते हो तो वहाँ पे आपको एक्सपोजर जो मिलता है वर्कशॉप्स में, इंटर्नशिप्स में, वर्किंग स्टूडेंट में, पार्ट टाइम जॉब्स में, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा मिलता है।
हम्म। हम्म।
बिकॉज आप एक कंपनी में काम कर रहे हो, आप एक प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में काम कर रहे हो, आप एक इंडस्ट्री ओरिएंटेड कोर्स में काम कर रहे हो या रिसर्च ओरिएंटेड में कर रहे हो, तो वो आपके फ्यूचर के लिए आपको शेप अप ऑलरेडी कर देता है ड्यूरिंग योर स्टडीज़।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर इसी से आपको पैसा भी मिलता है, जिससे आप ऑफकोर्स you know Shilpa, जैसे शिल्पा ने बहुत बार मल्टीपल वीडियोस में बताया कि यहाँ पे आप आठ मतलब आठ सौ से लेके पंद्रह सौ दो हज़ार यूरो तक एज ए स्टूडेंट कमा सकते हो ऑन ए मंथली बेसिस, जो कि almost one lakh rupees average हो गया।
हम्म। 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 हाँ।
कोई भी शहर ले लो आप उसमें।
हम्म। मतलब यहाँ पे हम इतने स्टूडेंट से आप मिल लिए, आप खुद भी पर्सनली, तो वो तो जो ये ब्लॉक्ड अकाउंट लेके आते हैं स्टूडेंट्स, वो तो मोस्टली मतलब बहुत सारे स्टूडेंट अपना वो सेव कर पाते हैं और पार्ट टाइम जॉब से मतलब अपने एक्सपेंसेस कवर करके अपनी यूनिवर्सिटी फीस वगैरह सब दे के और फिर सेव भी कर लेते हैं पैसे कि बैचलर्स कर रहे हैं तो आगे मास्टर्स कर लेंगे या फिर मास्टर्स कर ली तो फिर जॉब में ऑलरेडी मतलब सेविंग्स होंगी।
सेव कर पाते हैं। हम्म।
एंड देन जॉब प्रोस्पेक्ट्स भी यहाँ पे मतलब यस यहाँ पे ना जैसे कंपनीज मतलब वैसे नहीं है कि कॉलेज में जाके और हायर करती हैं, आपको अपना खुद ही करना पड़ता है यहाँ पे।
हाँ।
लेकिन मोस्टली यहाँ पे क्योंकि स्टूडेंट्स ने इतना एक्सपोजर लिया हुआ होता है कि काफ़ी स्टूडेंट्स की यहाँ पे मतलब जॉब लग जाती है यहाँ से पढ़ाई करने के बाद में।
हाँ। और मोस्ट ऑफ the स्टूडेंट्स यही कोशिश करते हैं कि जहाँ पे वर्किंग स्टूडेंट काम कर रहे हैं वहीं पे अपनी फुल टाइम कन्वर्ट कर लें।
हाँ।
और कंपनी जैसे शिल्पा ने बताया यहाँ पे कोई ऐसे प्लेसमेंट हायरिंग नहीं होती है, बट जो टेक फेयर्स हैं या फिर कंपनीज कभी कभार एक यूनिवर्सिटी you know एक कंडक्ट करती है सॉर्ट ऑफ टेक फेयर जैसा, जहाँ पे कंपनीज आएंगी अपना बूथ लगाएंगी, they will just showcase कि वो कौन सी टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं, वहाँ उनके कौन सी जॉब पोजीशंस ओपन है, अप्लाई आपको करना है, हायरिंग वगैरह वो सब आपके इंडिविजुअल कंपनी लेवल पे ही होगी जब आप ऑफलाइन अप्लाई करोगे।
हम्म। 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 हम्म हम्म। बट वो काफ़ी ट्रांसपेरेंट है, जैसे जो पोजीशंस वगैरह होती हैं जो लिंक्डइन वगैरह पे रहती हैं या फिर जॉब पोर्टल्स पे हैं, तो वहाँ से आप बहुत ही इजीली मतलब ऐसे अप्लाई करके and then you can expect कि वो जो आपका प्रोसेस रहेगा काफ़ी स्मूथ होगा जॉब एप्लीकेशन का।
हाँ। हाँ।
तो ये सारे फैक्टर्स, और जैसे सचिन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ भी हैं यहाँ पे, वो भी कंपैरेटिवली काफ़ी अफोर्डेबल हैं, है ना।
हाँ, तो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में बिल्कुल, हाँ।
तो लेने के मतलब ये बात है कि अगर स्टडी के लिए तो अगर आप सोच रहे हो ना, तो Germany is still one of the great options to consider.
बिल्कुल।
Yes of course बहुत सारे स्टूडेंट्स आ गए हैं तो थोड़ा कंपटीशन germany में भी बढ़ रहा है, क्योंकि इंडिया से मतलब हाईएस्ट नंबर ऑफ स्टूडेंट्स आए हैं पिछले साल।
हम्म।
ऑलरेडी फोर्टी थाउजेंड प्लस स्टूडेंट्स यहाँ पढ़ रहे हैं। तो आप अगर लैंग्वेज सीख के आओगे, अपने स्किल्स पे काम करोगे, अच्छे से अपनी पढ़ाई करोगे, फोकस करके, तो डेफिनेटली आपके यहाँ पे करियर अच्छा होगा।
हाँ, और और करियर से ही बात आती है कि यहाँ पे आपको स्टडी के बाद में कितना you know job search का वीज़ा मिलता है, वो 1.5 ईयर मतलब 18 मंथ्स का जॉब सर्च वीज़ा मिलता है।
हम्म।
अगर आपकी दो साल की पढ़ाई है, बैचलर्स कर रहे हो, तीन या चार साल की है, तो उसके बाद में आपके पास में 1.5 ईयर है जॉब सर्च करने के लिए।
हम्म। हम्म।
दो अगर आपने अच्छे से मेहनत करी है स्टडीज़ के दौरान तो आपको इतना टाइम नहीं लगेगा जॉब ढूंढने में, but still it is you know added advantage.
नो। हाँ।
और अगर पैकेजेस की बात करें तो आप ईजिली 40 से लेके 50 लाख तक का पैकेज एज ए फ्रेशर या फिर एक दो साल का एक्सपीरियंस है तो चेज कर सकते हैं germany में, जो कि एक बहुत ही you know sort of good factor रहता है germany को as a study option choose करने के लिए।
हम्म। Hmm. And then once you have job, you have your blue card, you can call your family, you can call your spouse, you can get settled. फिर सिटीजनशिप, पीआर, इन सब के भी काफ़ी मतलब फास्ट प्रोसेस हो सकता है। मतलब पीआर तो सिर्फ 21 मंथ्स में मिल जाएगा ब्लू कार्ड के साथ में।
हाँ।
So it's like very easy and smooth.
तो अब एक दूसरा कैटेगरी आती है कि अगर आप जॉब के लिए यहाँ पे मूव करना चाहते हो तो क्या ये राइट डिसीजन है या नहीं है।
हम्म।
तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ कि अगर आपका इंडिया में पैकेज तीन चार लाख रुपए से लेके अप टू फिफ्टीन या ट्वेंटी लाख रुपीज़ तक का है पर ईयर, और अगर आपको germany में सेम स्किल सेम एक्सपीरियंस जो आपका है उसके लिए आपको पचास लाख से लेके सेवेंटी एट्टी लाख अपवर्ड्स तक का कोई भी ऑफर मिल रहा है तो it is worth it, because price purchasing power parity है, उसके अकॉर्डिंग भी वो बैठ रहा है।
हम्म। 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 hmm.
अगर आपको यहाँ आना है because तभी आप जॉब देख रहे हैं तो भी वो बैठ रहा है आपके हिसाब से।
हम्म। हम्म।
बट वेरेज अगर आपका पैकेज ऑलरेडी इंडिया में थर्टी फोर्टी फिफ्टी लाख की रेंजेस में है या अपवर्ड्स एट्टी नाइन्टी लाख में भी है, देन आपको बहुत ही कैलकुलेटिव देखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
Then you don't need to come here directly for like one point two है वन पॉइंट फाइव सी आर के जॉब के लिए, बिकॉज उसमें फिर आपकी सेविंग्स बहुत वेरी कर जाएंगी।
हम्म। हम्म।
तब अगर आपका मेन मोटिव फाइनेंसेस नहीं है, दूसरे रीजंस हैं कि भाई मुझे germany में सेटल होना है या फिर मुझे यूरोप you know explore करना है for next four to five years, then it make sense.
हम्म। hmm. hmm.
Then आपके लिए पैसा उतना इंपॉर्टेंट फैक्टर नहीं है।
हम्म।
और उसमें ये भी सिनेरियो रह जाता है कि बहुत बार मान लो दो कपल हैं, उसमें से एक की इतनी ज़्यादा हाई सैलरी बट दूसरे की नहीं है, तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि जिसकी हाई सैलरी है वो यहाँ पे क्या पता थोड़ा बहुत मोर और लेस मॉडरेट सैलरी ले ले, लेकिन दूसरे को तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे वही पचास साठ लाख की रेंजेस में मिल जाएगी ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एट द एंड आपका सम अच्छा हो सकता है, सेविंग सेम भी हो सकती है, तो वो कैलकुलेटिव देखना पड़ेगा आपको।
हाँ, हाँ। हम्म। हम्म, और germany मूव होने के लिए मतलब यू हैव टू सी कि ओनली जैसे इंडिया के कंपैरिजन में यू हैव टू प्रायोरिटाइज कि आपके लिए क्या मैटर करता है।
हाँ, चाहिए क्या? हम्म।
And like money should not be the only factor because there are other things also which you need to take into like account when you are deciding for yourself.
हाँ। I mean I would say not even below twenty, अगर आपका बिलो थर्टी भी पैकेज है इंडिया में और आपको ऑलरेडी पाँच चार साल का या दस साल का एक्सपीरियंस हो चुका है या फिर आप already sort of you know freshers हैं, तो भी germany बहुत ही अच्छा ऑप्शन है आने के लिए।
हम्म।
I know and I also agree कि germany की सैलरीज यूएस जितनी यूएस जितनी स्काई रॉकेट नहीं है, स्विट्जरलैंड जितनी स्काई रॉकेट नहीं है, लक्समबर्ग जितनी भी नहीं है, but it is not less.
हम्म।
यहाँ पे अगर पचास साठ लाख का पैकेज एक बंदे का है तो वो कम नहीं है to survive here from the beginning, and then you can build it, uh, you know, build your overall portfolio and overall all the skills and experience, then you can easily reach 100K का mark.
हम्म। hmm.
It's not that difficult अगर आप मेहनत करते हैं तो, अदरवाइज इजी कुछ भी नहीं है।
hmm. हाँ। हाँ, and of course coming to Germany also opens your doors to all these countries which you mentioned.
Yes.
तो आप फिर वहाँ पे भी जा सकते हो, स्विट्ज़रलैंड और लग्जमबर्ग तो आपके पड़ोसी कंट्रीज ही हो जाएंगे।
हाँ। हाँ, हाँ।
एंड यूएस में भी, बिकॉज आपके पास में germany का एक्सपीरियंस है, तो यूएस में भी आपके लिए पॉसिबिलिटीज़ ज़्यादा बढ़ जाएंगी। और गाइज अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिल रही है, आपको अगर जो हम पॉइंट्स बता रहे हैं वो अग्री कर रहे हो आप, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना, क्योंकि आप जब यही सब एक्शंस लाइक हमें मोटिवेट करते हैं फिर कि चलो यार हम जो ये एफर्ट डाल रहे हैं ये किसी को हेल्प हो रही है। और अगर आपको मतलब आपका जो भी व्यू पॉइंट है वो भी हम जानना चाहते हैं, आपकी कुछ और क्वेरीज कंसर्न है तो वो आप कमेंट्स में ज़रूर बताना, and let's make it a discussion, है ना, कि आप भी हमें कुछ बताओ तो हम आपको उसका और आंसर देने की कोशिश करेंगे, या फिर क्या पता आपका कुछ और पर्सपेक्टिव हो जो कि हम मिस आउट कर दें, तो हम वो समझने की भी कोशिश करेंगे।
Yeah. So that's it for this video. I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो and I wish you the best in your journey and your applications to Germany, and see you somewhere sometime in Germany.
hmm. Bye bye.